कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच आज जो है टीकाकरण का तीसरा चरण जो है शुरू कर दिया गया है। देश के अलग अलग जगहों पर जो है टीकाकरण की प्रक्रिया जो है लगातार जारी है। मुंबई में ये टीकाकरण काफ़ी अहम माना जा रहा है क्योंकि दोबारा जो है कोरोना मुंबई में पैर जो है पसार रहा है। मुंबई के 8 केंद्रों में जो है तीसरे चरण की टीकाकरण की प्रक्रिया जो है लगातार जारी है। इसमें से 5 सरकारी हैं, जिन अस्पताल हैं जहां जो अस्पताल जो हैं नगर निगम और राज्य सरकार के अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा 3 प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी हैं जहां पर जो है मुंबई के अंदर टीकाकरण की प्रक्रिया जो है चल रही है। मैं इस वक्त खड़ा हूं मुंबई के HJ Doshi Hindu Mahasabha hospital में, जहां पर जो है एक vaccination सेंटर है। यहां पर लोगों का जो है टीकाकरण किया जा रहा है। इस तीसरे चरण की टीकाकरण की बात करें तो यहाँ पर 60 साल से अधिक वर्ष के लोगों को जो है टीका लगाया जा रहा है। कोरोना से मुक्त दिलाने के लिए जो है टीकाकरण चालू है। इसके अलावा जो 45 साल से ऊपर के रोगी हैं उन्हें भी जो है ये वैक्सीन जो है दिया जा रहा है। इस वक्त खड़ा हूँ मैं, सबसे पहले आपको दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पर लोगों का आने का सिलसिला जो है जारी है। सुबह 9 बजे से 9 से 5 का समय निर्धारित किया गया था टीकाकरण के लिए। सबसे पहले जो लोग आ रहे हैं उन्हें यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना पड़ रहा है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप देख सकते हैं कि बीएमसी की टीम, डॉक्टर्स की टीम यहाँ पर लगातार बैठी हुई है और जो लोग आ रहे हैं टीकाकरण के लिए उनका रजिस्ट्रेशन सबसे पहले यहाँ पर किया जा रहा है। लोगों को काफ़ी बैठना, इंतज़ार करना पड़ा था क्योंकि covin app जो है वो कहीं ना कहीं हैवी लोड की वजह से ठप सा हो गया था। हमारे साथ हिंदू HJ Doshi Hindu Mahasabha hospital के डॉक्टर हैं, हम उनसे बात करेंगे। मैडम, किस तरह की तैयारी जो है यहाँ पे की गई थी आज तीसरे चरण के टीकाकरण को लेकर?
तैयारी तो हमने सर एक हफ्ते से चालू कर दी थी ऑलरेडी, और अभी हमें जब भी कल बोला गया हमें वैक्सीन्स आ गए गवर्नमेंट की तरफ से, तो मॉर्निंग से vaccination की तैयारी, जैसे कि रजिस्ट्रेशन काउंटर बनाया है, फिर हमने यहाँ पर वेटिंग एरिया बनाया है, फिर 3 हमारे इंजेक्शन रूम्स है जो 3 1 2 3 करके जहाँ पर इंजेक्शन्स दिए जाते हैं, vaccination हो रहा है, और वहाँ से फिर पेशेंट बेनिफिशरीज को हम ऑब्जर्वेशन रूम में ये कर रहे हैं, बिठा रहे हैं।
जो लोग आ रहे हैं वो उनका क्या कहना है, क्या उनसे कोई चार्जेस वगैरह लिया जा रहा है, किस तरह के?
ये सर, गवर्नमेंट ने सबके लिए 250 रुपीज़, 250 रुपये चार्जेस रखे हैं, जो नॉमिनल है वो सबसे ले लिए जा रहे हैं। 60 इयर्स अबाव आ रहे हैं, और जो 45 to 59 as के हैं, जिनको कुछ बीमारियां हैं जैसे कि डायबिटीज़, हार्ट का प्रॉब्लम या ये बीपी की तकलीफ़ है या और भी कुछ बीमारियां हैं, उनको हम वैक्सीन दे रहे हैं 45 के 45 से 59 तक के।
एक्चुअली तैयारी तो हमने ऑलमोस्ट वीक से हमने शुरू कर दी थी काफ़ी, क्योंकि वेटिंग एरिया का अरेंजमेंट और ऑब्जर्वेशन एरिया अरेंजमेंट, फिर OPDs arrange करना उनके लिए। पीछे के 3 OPDs हमने स्पेशली vaccination सेंटर करके रखे हैं और इस तरह से फिर हमारी टीम, हमारे स्टाफ का ट्रेनिंग और ये सब कुछ लास्ट 1 वीक से पूरा कर रहे थे इनका। आज 105 लोगों को दिया गया vaccination. एक्सपेक्टेड है अभी जैसे बेनिफिशरी की लिस्ट हमारे पास कल सुबह आएगी, कल सुबह का सेशन चालू होगा उससे पहले, तो फिर वो हिसाब से अंदाजन है हिंदू सभा का हम लोगों का कि मिनिमम 300 टू मैक्सिमम 600 का एक दिन का टारगेट है। तो देखते हैं जैसे बेनिफिशरी लिस्ट आती है वो हिसाब से आगे फिर करेंगे।
पूरे भारतवर्ष में 16 जनवरी से vaccination का प्रोग्राम चालू हुआ था। पता चल रहा था कि सेकेंड फेज़ या थर्ड फेज़ में प्राइवेट Hospital या चैरिटेबल ट्रस्ट Hospital को भी ये मौका मिलेगा। तो 1 मार्च से हमें ये मौका मिला। 15 दिन से हमारी रिगरस ट्रेनिंग सेशन चालू थी, सब प्रोसेस फ्लो हम लोग डिसाइड कर रहे थे, वैक्सीन कैसे रखना है, बेनिफिशरीज आएंगे कैसे, ये सब चीज़ों की हम लोग तैयारी कर रहे थे। और आज वो दिन आ गया। आज टोटल हमारे यहाँ पे 108 बेनिफिशरी रजिस्टर हुए थे, उसमें से 105 लोगों ने टीकाकरण कर लिया है आज के सक्सेसफुली टीकाकरण, और उसमें से एक भी पेशेंट को कुछ भी एडवर्स इफेक्ट नहीं हुआ है। covin app technology बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है। आज सुबह यानी 2 दिन से उनका covin app 1.0 से अपग्रेडेशन 2.0 पे हो रहा था, तो उसमें थोड़ी सी हिच आनी एक्चुअली संभावना थी और सुबह बहुत सारे बेनिफिशरीज ने एक साथ में वो ऐप ओपन किया, इसके वजह से शायद से वो डिफ़िकल्टीज या कठिनाई आई रहेंगी। तो वो ठीक है कि टेक्नोलॉजी, बट हमें सेशन 12 बजे से चालू करने के लिए बोला था, 2 बजे तक सेशन नहीं चालू हुआ। बट हमारे वैभव सर जो मेडिकल डायरेक्टर सर हैं, बाकी मेरी जो टीम है और हमारे जो MOH है Shri doctor Khandare sir and even F South के जो AHO madam है, doctor Sheela Jagtap madam, Arun Gaikwad sir, Shaila Patil ma'am, ये सब लोगों ने हमें बहुत मदद की और हमारा सेशन चालू करके दिया। उसके बाद जो 105 बेनिफिशरी को ईजीली हमने वैक्सीनेट कर दिया।
सुबह जो है लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ा था, क्योंकि काफ़ी 2 से 4 घंटों तक इंतज़ार करना पड़ा था। इसकी प्रमुख वजह है रजिस्ट्रेशन वेबसाइट जो है वो ना चलना, covin app जो है वो ना स्मूथली नहीं चल पा रहा था। हालांकि ये यहाँ की ही दिक्कत नहीं थी, वो जो है मुंबई के अलग अलग covid सेंटरों में ये तकलीफ़ें जो हैं वो देखने को मिली थी। आपको बता दें कि तीसरे चरण का टीकाकरण जब शुरू हुआ तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी टीका लगाकर कहीं ना कहीं लोगों को ये संदेश दिया कि जो vaccination जो प्रक्रिया जो है चल रही है पूरे देश में, वो टीका जो है वो सुरक्षित है। इसके अलावा हम बात करें तो मुंबई के जेजे अस्पताल में आज राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रमुख शरद पवार ने भी ये टीका जो है वो लगाया है। खैर, अब देखना जरूरी होगा कि ये टीका, तीसरे चरण का टीकाकरण कितना जल्दी इसे पूरा किया जाता है, क्या टारगेट जो रखे गए हैं वे पूरे हो पाते हैं कि नहीं। क्योंकि दूसरे चरण की बात करें तो जब दूसरे चरण का टीकाकरण चल रहा था तब कहीं ना कहीं जो है लोगों को जिस तरह की उम्मीद जताई गई थी कि लोग सहभाग इसमें भाग लेंगे और टीका लगवाएंगे, लेकिन संख्या कहीं ना कहीं संख्या में तो जो है वो गिरावट देखी गई थी। खैर, तीसरा चरण का टीकाकरण जो है चालू हो चुका है। मुंबई के 8 केंद्रों पर जो है 8 केंद्र जो हैं बनाए गए हैं, जिसमें से 5 सरकारी अस्पताल हैं और 3 प्राइवेट Hospital है। हालांकि सरकारी अस्पतालों में जो है covid का टीकाकरण मुफ्त में दिया जा रहा है और प्राइवेट अस्पतालों में 250 रुपये जो हैं वो लोगों से चार्ज किए जा रहे हैं। मुंबई से DRV news के लिए राहुल पांडे की रिपोर्ट।